हिंद। इससे पहले वाले क्लास में हम आपको बीज तथा अंकुरण के बारे में समझा दिए थे। इस पार्ट में हम आपको plant Harmone यानी पादप हार्मोन के बारे में समझाएंगे और इसमें यह भी समझाएंगे कि खरपतवार क्या होता है उसके बारे में समझाएंगे। देखिए, पादप हार्मोन क्या होता है। हार्मोन किसी भी चीज़ को कैटलिक यानी उसमें वृद्धि करने या रोकने में मदद करता है। पादप यानी पेड़ पौधों में पाए जाने वाले हार्मोन को हम फोटो हार्मोन के नाम से जानते हैं। पादप हार्मोन दो प्रकार का होता है, या तो वो पौधे की वृद्धि करेगा, उसे हम वृद्धि प्रवर्धक कहते हैं, या तो वो पौधों की वृद्धि को रोक देगा, जिसे हम लोग वृद्धि रोधी कहते हैं। हम ब्लू कलर से लिख दिए हैं पादप वृद्धि करने वाले का, और हम ब्लू सॉरी रेड कलर से लिख दिए हैं वृद्धि रोकने वालों को। वैसे हार्मोन जो पादप के वृद्धि में बढ़ाते हैं उनमें पांच मुख्य कैटेगरी होते हैं। सबसे पहला होता है जिबरेलिन। ये अंकुरण में भी बताए थे, ये जर्मिनेशन यानी जिबरेलिन सेंस का है इसका जर्मिनेशन, ये अंकुरण में मदद करता है और पौधे की वृद्धि पर डिपेंड करता है कि कितना वृद्धि होगा या नहीं होगा, इसीलिए इसे हम मुख्य हार्मोन कहते हैं। यह मुख्य हार्मोन है, अंकुरण तथा वृद्धि को नियंत्रित करता है। ये एग्जाम में पूछा था कौन सा हार्मोन वृद्धि को नियंत्रित करता है। दूसरा होता है वो देखिए ऑक्सीन हार्मोन होता है। ऑक्सीन जो हार्मोन होता है वो पौधों के प्रकाश की ओर ले जाता है, यानी ऊपर की ओर ले जाता है। जिसमें ऑक्सीन हार्मोन ज़्यादा होता है वो पौधा बहुत हाइट पर जाता है। आप देखे होंगे सूरजमुखी में ऑक्सीन हार्मोन ज़्यादा होता है, वो सूरज की ओर घूम जाता है। सूरजमुखी जिधर सूरज जाएगा उधर ही घूम जाता है। इस घटना को हम टेक्निकल नाम देते हैं प्रकाश अनुवर्तन। एग्जाम में पूछा था प्रकाश अनुवर्तन किसके वजह से होता है, तो वो ऑक्सीन हार्मोन के वजह से होता है। ये ऊपर की ओर अर्थात प्रकाश की ओर ले जाता है, जिसे हम लोग प्रकाश अनुवर्तन कहते हैं। ये पौधों की जड़ की ओर ले जाता है, उसे हम लोग कहते हैं गुरुत्वाकर्षण। ये दोनों के लिए ऑक्सीन हार्मोन जिम्मेदार है। ऑक्सीन हार्मोन से ही हम वृद्धि नापते हैं, नियंत्रित नहीं करते हैं, नापते हैं। अतः नापने जो वृद्धि नापने वाला मशीन होता है उसे हम लोग कहते हैं ऑक्सीजनोमीटर। उस ऑक्सीजनोमीटर से हम ऑक्सीन हार्मोन की उपस्थिति के मदद से हम पौधे की वृद्धि को नापते हैं। समझ गए। ये ऑक्सीन हार्मोन पौधों के साथ उगने वाले खर पतवार को नाश कर देता है। अभी समझाएंगे खर पतवार क्या होता है उसके बारे में। ये दो हार्मोन आप समझ में आ गया। तीसरा जो हार्मोन होता है वो होता है साइटोकाइनिन। साइटो का सेल्स होता है कोशिका। साइटोकाइनिन का क्या होगा, कोशिका विभाजन। या कोशिका विभाजन के बारे में हम आपको समझा दिए थे, जूलॉजी में फर्स्ट चैप्टर था।
एक से दूसरे का निर्माण करना, कोशिका विभाजन का ये काम करता है। समझ गए? अब आता है फ्लोरिजेन। फ्लोरिजेन से आप सेंस निकालिए, आप वर्ड मिलाइए एफ से फ्लोरिजेंस, एफ से फ्लावर। फूल खिलाने में फ्लोरिजेंस मदद करता है। देखिए, जिसमें फ्लोरिजेंस ज़्यादा रहेगा उसमें फूल काफ़ी तेज़ी से फूलेगा, यानी ज़्यादा फूलेगा। समझ गए? जैसे गजला का फूल साउथ मूवी में देखे होंगे, हीरोइन सब गजला लगाती है। चमेली का फूल, इसमें फ्लोरी फ्लोरिजेन ज़्यादा रहेगा, जिसमें ज़्यादा उसमें ज़्यादा जल्दी फूलेगा और जिसमें कम उसमें कम फूलेगा। समझ गए? फ्लोरिजेन फूल खिलाने में मदद करता है। पांचवा जो होता है वो होता है ट्राउमेटिन। ट्राउमेटिन पेड़ पौधे को घाव को भरता है। अगर आपको कहीं पेड़ पौधों को काट दीजिएगा ना तो वहाँ देखिएगा गोंद लाशा बन जाएगा, गांठ बन जाता है, वो ट्राउमेटिन के कारण होता है। अतः यह पांचों हार्मोन का जो काम होता है वो बहुत मुख्य काम होता है, ये वृद्धि में सहायक होते हैं। समझ गए? अब हम देखते हैं वृद्धि रोधी के बारे में। वृद्धि रोधी के बारे में अब हम समझते हैं। देखिए, जो वृद्धि रोधी हार्मोन होता है वैसे हार्मोन को कहते हैं जो पौधे की वृद्धि को रोकते हैं। उसमें सबसे महत्वपूर्ण होता है एब्सिसिक एसिड। इस एब्सिसिक एसिड को हम शॉर्टकट में एबीए कहते हैं। एग्जाम में अक्सर एबीए से आता है। ये वृद्धि को रोक देता है, हर चीज़ में बाधा देता है, पौधों को अंकुरण रोक देता है, उसको वृद्धि को रोक देता है, उसमें कोशिका विभाजन को रोक देता है। अतः यह वृद्धि रोधी हार्मोन है। मुख्य रूप से यही वृद्धि रोधी हार्मोन होता है। अब एक होता है एथिलीन, इसको हम सी टू एच फोर भी कहते हैं। एथिलीन से कंफ्यूज मत होइएगा। एथिलीन एक गैसीय अवस्था में रहता है। कहेगा एकमात्र हार्मोन जो गैसीय अवस्था में रहता है वो क्या हो जाएगा? एथिलीन हो जाएगा। ये क्या करता है? ये फल को पकाता है। देखिए, अगर जो फल होता है अगर वो पौधा में जल्दी लग गया ना तो पौधा छोटा हो जाता है। देहात में बोलते हैं पौधा ठमरा गया है, समझ गए, वो छोटा ही रह जाएगा। अतः आप देखे होंगे माली जब पहले ही फल लग जाता है तो उसे तोड़ देता है। ये फल को पकाता है, प्राकृतिक रूप से पकाता है। पेड़ में जो फल लगते हैं वो पेड़ में ही कभी-कभी फल पक जाते हैं अगर आप छोड़ दीजिएगा तो। नेचुरली जो फल पकता है उसे एथिलीन के कारण पकता है, और हम लोग जो पकाते हैं वो एसिटिलीन होता है। आप देखे होंगे कि आम वगैरह को अगर तोड़ते होंगे तो उसमें से एक लिक्विड निकलता होगा। आम से वगैरह तोड़ते होंगे तो उसे कहते हैं हम लोग देहात में चोप कहते हैं। अगर कहीं लग गया मुंह में खाते वगैरह तो वहाँ घाव बना देता है, वो पक जाता है। वो किससे होता है? एथिलीन लग जाता है आपके शरीर में, समझ गए। आप आम भी लाते होंगे खाने के लिए तो बड़े बुजुर्ग कहते होंगे इसको थोड़ा देर पानी में भिंगा दो, उसके बाद उसको खाओ, समझ गए। उसके बाद भी देखते होंगे जहाँ से उसका डंठल जुड़ा रहता है वहाँ से आप देखते होंगे दो तीन बूंद टपका देते होंगे, क्योंकि जो एथिलीन है ना वो गिर जाए, इसीलिए आप टपका देते हैं और आपके शरीर को नुकसान ना पहुँचाए। ये एथिलीन फल को बहुत अच्छे ढंग से पछा पकाता है और इसमें मिठास ज़्यादा होता है और जो फल होता है वो एक समान पकता है। अतः नेचुरल फल काफ़ी अच्छा होता है। किसी को इतना फुर्सत थोड़ी है कि पेड़ में छोड़ के फल पकाएगा, अगर छोड़ेगा तो पड़ोसी तोड़ लेगा, छोटकन छोटकन बचपन होते हैं देहात वगैरह में, वो सब तोड़ लेते हैं। आप लोग भी तोड़े होंगे, इसीलिए आजकल आर्टिफिशियल होता है, कृत्रिम रूप से फल को पका दिया जाता है। आर्टिफिशियली फल यानी कृत्रिम रूप से जो फल पकता है उसमें हम लोग एसिटिलीन का प्रयोग करते हैं। सी टू एच टू जो एसिटिलीन होता है ना, वो कृत्रिम रूप से फल को पकाता है। एसिटिलीन कैसे निकालते हैं? तो कार्बाइड लाते हैं पकाने के लिए, जिसे हम लोग कैल्शियम कार्बाइड कहते हैं। उसमें हल्का नमी अगर पानी मार देते हैं तो उससे गैस निकलती है, उस गैस को हम कहते हैं एसिटिलीन गैस। ये जो एसिटिलीन होता है उसके बाद यहाँ पे चूना बन जाता है। ये एसिटिलीन गैस जो होता है वो फल को पका देता है। अब इसमें खराबी क्या होता है वो समझते हैं। जिधर ज़्यादा लग गया उधर का फल अच्छा पकेगा और जिधर कम लग गया उधर का फल कच्चा रहेगा, कम पकेगा। इसलिए इसमें एक बराबर नहीं पकता है, उसमें उतनी मिठास भी नहीं रहते हैं। अब कोई कोई जो फल को उष्मा के द्वारा पकाता है, उष्मा रख को पकाइएगा ना तो जहाँ तहाँ से ससुरा पक जाएगा, एक और पकेगा और एक और नहीं पकेगा। गांव वगैरह का जो आदमी होता है एक वगैरह का खा जाता है और एक, एक और का छोड़ देता है। छोटे बच्चों को देखिएगा यही करते हैं। अच्छे ढंग से पकाने के लिए एथिलीन जो प्राकृतिक रूप से था, नेचुरल था, और कृत्रिम पकाता है एसिटिलीन। ये पूरा मिठास इसमें नहीं रहता है खास, समझ गए। अब हम देखते हैं इसमें खरपतवार के बारे में। देखिए खरपतवार क्या होता है, गेहूं चावल ये सब आप खेत में बोते हैं तो उस धान वगैरह के साथ कुछ छोटे-छोटे पौधे भी निकल जाते हैं, फालतू पौधे। ये फालतू पौधे आपके अनाज में दिए गए जो जल होता है उसमें दिए जाने वाले पोषक पदार्थ, खाद, यूरिया, पोटास, ये सब का सेवन करने लगते हैं और खुद बढ़ने लगते हैं। उसमें कोई फल वगैरह तो होता नहीं है। आपका जो पैसा और जो मेहनत है वो दूसरा ले ले रहा है और जो आपके अनाज को जितना मात्रा में मिलनी चाहिए उतना नहीं मिल पा रहा है। ऐसे अनावश्यक, इसे एग्जाम में पूछा था कि अवांछनीय, आज अवांछनीय मतलब जिसका कोई काम नहीं है, अनावश्यक उगने वाले पौधों को हम क्या कहते हैं, वीड्स कहते हैं। इसे इंग्लिश में वीड्स कहते हैं और हिंदी में खरपतवार कहते हैं। इसको मारना जरूरी है। जिस दवा को से इसको मारते हैं उस दवा को कहते हैं हम खरपतवार नाशी दवा।
खरपतवार नाशी जो होता है वो इस पौधे, अनावश्यक पौधे को मार देता है और आपका जो ओरिजिनल फसल जो होता है, धान होगा, गेहूँ होगा, कुछ भी होगा, उसको नुकसान नहीं पहुंचाता है। मुख्य रूप से दो खरपतवार बहुत ज़्यादा फेमस हैं। एक आपका हो गया सीमाजीन, जो आप लोग में किसान होंगे वो सीमाजीन का प्रयोग अक्सर करते होंगे। और एक होता है two four D. C G L में पूछा है कि टू फोर डी का पूरा नाम क्या होता है। इसका पूरा नाम जो होता है डाइक्लोरोफिनॉक्सी एसिड, समझ गए, डाइक्लोरोफिनॉक्सिन एसिटिक एसिड इसका फुल फॉर्म होता है। ये आपका खरपतवार नाशी हो गया। इसका आप एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में हम, आज के लिए बस इतना ही।